Hello everyone, welcome back to our class. आज की क्लास है हमारी हिस्ट्री की क्लास। पॉलिटी आपका कंप्लीट हो गया है, क्वेश्चन वहीं से आएंगे, आप उसको बहुत अच्छे से रट लीजिए, जो भी जिस तरीके से आपको याद होता वो मेथड करके आप उसे कर लीजिए। Side by side educational history का भी सब कुछ होने वाला है, उसकी भी तीन चार वीडियो शूट हो चुकी हैं। आज है हमारी हिस्ट्री। हिस्ट्री में हमारा जो भी है नए 1905 के बाद, उसके बाद की जो टाइमलाइन है उसको तो आप एज अ स्टोरी, मतलब स्टोरी की तरह याद करेंगे, बट दो तीन टॉपिक जो छूटे हुए हैं, जो इंपॉर्टेंट है, जिनमें कुछ फैक्ट रटने हैं, समझने हैं, उनको आज हम कर लेते हैं। इसके बाद की क्लास में फिर आपको टाइमलाइन दी जाएगी। तो भारत में जो शिक्षा का विकास हुआ या फिर अंग्रेजी शिक्षा शुरू हुई, वो कहाँ से शुरू हुई? सबसे पहले आता है कि शिक्षा का विकास कैसे शुरू हुआ। जो प्रथम मदरसा बना था भारत में, वो बना था कलकत्ता में। और कलकत्ता में किसने बनाया था? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। तो अगर आपको वॉरेन हेस्टिंग्स का नहीं पता है तो ये बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल था। इससे पहले बंगाल का गवर्नर होता था, तो बंगाल का जब गवर्नर जनरल बना तो वो बना था वॉरेन हेस्टिंग्स। उसके बाद आया भारत का गवर्नर जनरल। तो भारत का गवर्नर जनरल बना था विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक बना था भारत का गवर्नर जनरल। और फिर बना भारत का वायसराय। तो वायसराय जब, जब कंपनी के, कंपनी से शासन हट गया था और ब्रिटिश क्राउन के अंडर में आ गया था, तो तब वायसराय बनने लगे। और भारत का वायसराय जो फर्स्ट बना था वो बना था कैनिंग। तो ये तीन चीज़ें हो गई हैं। अगर आप लोगों का पहले नहीं हुआ है तो यहाँ पे भी आप उसे, अगर हो चुका है तो रिवाइज हो जाएगा और नहीं हुआ है तो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। अब है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना किसने करी थी? विलियम जोन्स ने। और एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी आपकी 1784 में। और इसी के अंडर में एक एशियाटिक रिसर्चेज नामक से एक पत्रिका निकलती थी, जो कि भारत की जो पुरानी जो भी कला है, स्थापत्य है, उसके बारे में ये लिखता था। और प्रथम संस्कृत महाविद्यालय कहाँ बना था? ये बना था आपका वाराणसी में। और किसने बनाया था? जोनाथन डंकन ने। मदरसा हो गया आपका वॉरेन हेस्टिंग्स ने बनाया था कलकत्ता में। और संस्कृत विद्यालय से तो आपको ये तो समझ में आएगा कि वाराणसी में बना है, वाराणसी तो समझ आ गया कि धार्मिक नगरी है। और किसने बनाया था? जोनाथन डंकन ने। फिर है कि पेरिस ऑफ पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्य किस सदस्यता किसको मिली थी? तो वो मिली थी माइकल मधुसूदन दत्त को। अब इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम भागवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद किसने कर, कराया था? तो ये कराया था चार्ल्स विल्किंस ने। ये जो था कि भगवान कृष्ण के प्रति इसकी बहुत अच्छी भक्ति थी, भक्त था उनका। और इसकी जो प्रस्तावना लिखी थी वो खुद वॉरेन हेस्टिंग्स ने लिखी थी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। फिर है कि शकुंतला, जो कालिदास द्वारा, एक और क्वेश्चन बन जाएगा कि शकुंतला पहले लिखी किसने है, तो कालिदास द्वारा जो रचित शकुंतला है इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने कराया था? तो ये सर विलियम जोन्स ने। ऊपर इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी की भी स्थापना करी थी।
अब यहाँ पे से आपका थोड़ा बहुत ये एजुकेशनल हिस्ट्री का भी पार्ट समझ लीजिए कि अंग्रेजी शिक्षा का विकास कब से हुआ भारत में, तो किसने शुरू किया? ये किया था लॉर्ड मैकाले ने। अधोमुखी निस्यंदन का सिद्धांत किससे रिलेटेड है या फिल्टरेशन थ्योरी जिसे बोलते हैं वो किससे रिलेटेड है? वो है आपकी शिक्षा से रिलेटेड। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की जो नींव थी वो कब से पड़ी थी? तो वो पड़ी थी जो 1835 का मैकाले का स्मरण पत्र आया था, वहाँ से हमारी आधुनिक शिक्षा है जो मॉडर्न एजुकेशन है उसकी नींव पड़ी थी। और किसके टाइम पे मैकाले आया था? तो मैकाले आया था विलियम बेंटिक के टाइम पे। मैंने बताया अभी ये कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। ये क्वेश्चन ए आर ओ में बन चुका है। ये तीनों में आपको बिल्कुल क्लियर होना है कि कौन भारत का है, कौन बंगाल का है, कौन वायसराय है। कि फिर है कि भारत में जो तीन विश्वविद्यालय बने थे, कलकत्ता, मद्रास मद्रास और बम्बई में, इनकी स्थापना कब हुई थी और किसके आधार पर हुई थी? तो इनकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सत्तावन में। अठारह सौ सत्तावन में आपको पता भी है कि क्रांति भी चल रही थी अठारह सौ सत्तावन की। और किसके आधार पर हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ चौवन के वुड्स का जो डिस्पैच था, जिसे कहा जाता है भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा, उसके आधार पर यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन में तीन विश्वविद्यालय बने थे। और किसके तर्ज पे बने थे? जो लंदन का विश्वविद्यालय था उसी की तर्ज पे यहाँ पे भी ये तीन विश्वविद्यालय बने थे। प्रथम महिला विश्वविद्यालय किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये थे डी के कर्वे, ये एक समाज सुधारक थे, इन्हीं का जो था सहयोग था प्रथम महिला विश्वविद्यालय बनाने में। डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना ये हुई थी 1880 में। एक स्कूल खुला था न्यू इंग्लिश स्कूल के खुलने के साथ डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना हुई थी और इसके संस्थापक संस्थापक थे बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक। कलकत्ता हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय की द्वारा इसकी स्थापना की गई थी अठारह सौ सत्तावन में। फिर है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, ये हुई थी आपकी 1916 में, ठीक लगभग सौ साल के बाद। और किसने करी थी? मदन मोहन मालवीय ने। और सबसे पहले जो केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिला है वो किसको मिला है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को। फिर है कि आधुनिक भारत में प्रेस का विकास, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपने पहले जो आपको एक पीडीएफ मिली थी उसमें हो चुके हैं, तो जो जो नई चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूंगी। भारत का पहला समाचार पत्र आपको पता है बंगाल गजट। और जो पहले इसको जो इसका जो इसको शुरू किया था वो किया था 1766 में विलियम वुड्स ने। फिर उसके बाद क्या किया, कंपनी ने इनको वापस ब्रिटेन भेज दिया। तो फिर 1780 ने 80 से जे के हिक्की इसका लगातार फिर प्रकाशन करते रहे और उनके ऊपर मुकदमे भी चले कि वो कंपनी के अगेंस्ट लिख रहे हैं, तो जे के हिक्की, दोनों में से कोई भी नाम आ सकते हैं, तो दोनों नाम आपको ध्यान रखने हैं।
फिर कि प्रेस पे सेंसरशिप सबसे पहले किसने लगाई थी? तो ये लगाई थी वेलेजली ने। वेलेजली की सहायक संधि भी पता है आपको। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये एक्ट बहुत बेकार एक्ट था प्रेस के संदर्भ में। इसमें क्या होता था कि अंग्रेजी अखबारों को अलग महत्व दिया जाता था, जबकि हिंदी अखबारों को कुछ नहीं समझा जाता था। अगर उनमें थोड़ा सा भी कुछ अपोजिट लिख लिया गवर्नमेंट के खिलाफ तो उन पर बैन लग जाता था, उनको जेल जेल में डाल दिया जाता था। इनफैक्ट इसको कहा जाता था मुंह बंद करने वाला अधिनियम या फिर देसी भाषा प्रेस अधिनियम। तो इसको शुरू किसने किया था? इसको शुरू किया था लॉर्ड लिटन ने और ख़त्म किया था इसको लॉर्ड रिपन ने। रिपन क्या है? अच्छा आदमी है। इसने जो काम किए हैं आप देखोगे कि जो अच्छे काम होंगे वो रिपन के टाइम पे हुए हैं। तो इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट हटाया था, लॉर्ड लिटन ने शुरू किया था। पहले आया था लिटन, फिर आया था रिपन। अब जो पत्रकार के रूप में प्रथम बार जेल गए थे वो थे हमारे बाल गंगाधर तिलक जी। मिरातुल इसके कौन थे? फारसी अखबार मिरातुल किसने चलाया था? राजा राम मोहन राय। इंडियन मिरर ये कलकत्ता से शुरू हुआ था और रविंद्र देवेंद्र नाथ टैगोर और मदन मोहन घोष दो इसके जो इसको चलाते थे। बाकी अमृत बाजार आपको पता है, केसरी, ये सारे आपको पहले लिस्ट मिली है। एक जो है यंग इंडिया, इसका इसमें एक कन्फ्यूज़न हो सकता है, इसमें दोनों नाम आ सकते हैं, एनी बेसेंट और महात्मा गांधी। जो यंग इंडिया था ये पहले चलाया होम रूल ने, तो पहले इसकी जो थी वो थी एनी बेसेंट, पर उसके बाद चेंज होके ये महात्मा गांधी इसके इसको चलाने लग गए थे। तो आपके पास दोनों नाम आ सकते हैं। जनरली इसका ज़्यादातर महात्मा गांधी के नाम से ही आता है, तो आपको महात्मा यंग से इसे याद रखना है। और कई बार एनी बेसेंट भी आ गया तो एनी बेसेंट भी आपको ध्यान रखना है कि पहले इसे एनी बेसेंट ने शुरू किया था। और एक है कि भारतीयों द्वारा अंग्रेजी में प्रकाशित, अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र तो बंगाल गजट ही था, जो बंगाल गज, गजट शुरू हुआ था ये अंग्रेजी में ही शुरू हुआ था। बाकी सारी यहाँ पे लिस्ट है, इसे आप देख सकते हो, बहुत सारे इसमें सर्च लाइट हो गया, जैसे तो सर्च लाइट है आपका सच्चिदानंद सिन्हा। सच्चिदानंद सिन्हा से आपको एक चीज़ मैंने पहले बताई है कि संविधान सभा के पहले अस्थायी टेम्प्ररी अध्यक्ष बने थे। क्यों बने थे कि ये सबसे जो सबसे मैच्योर था, जिसको सबसे ज़्यादा नॉलेज था, उसको इन्होंने बना दिया था कि उसको अध्यक्ष बना देते हैं। लेकिन बाद में फिर दो दिन बाद मीटिंग हुई थी, उसमें राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट बना दिया गया था कि जो स्थायी अध्यक्ष बनेंगे वो राजेंद्र प्रसाद बनेंगे। तो सच्चिदानंद सिन्हा क्या करते थे, सर्च लाइट लेके इतने मैच्योर हो गए थे कि वो अध्यक्ष बन गए पहले। बाकी सारे यहाँ पे अल हिलाल हो गया, केसरी हो गया, मूक नायक हो गया। अब जो है कि सामाजिक एवं धार्मिक सुधार, जैसे ब्रह्म समाज हो गया, आर्य समाज हो गया, इनसे बहुत क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उनके सब के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे कि कौन-कौन सा कब बना, कैसे बना और किसने उसको बनाया था। तो अब अगर आपके पास आता है भारतीय जागृति का जनक, भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य का सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक या प्रथम आधुनिक पुरुष, युगदूत, इतनी सारी उपाधियां किसको मिली हुई थी? राजा राम मोहन राय को। इनमें से कुछ भी पूछ सकता है। जनरली ये भारतीय पुनर्जागरण का पिता, ये नाम बहुत बार पूछा जाता है, और एक पैगंबर वाला। तो ये थे आपके राजा राम मोहन राय। अब पहले तो इनको राजा की उपाधि किसने दी थी, किसने इनको राजा बोला? तो ये उपाधि दी थी बादशाह अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ध्यान रखना है आपको, प्रथम नहीं, अकबर द्वितीय। इसने कुछ अपने पेंशन के संदर्भ में इनसे रिक्वेस्ट करी थी और तब ये इस, बादशाह अकबर के द्वितीय की पेंशन से रिलेटेड ब्रिटेन भी गए थे, वो आपको मैं आगे बताती हूँ। अब इन्होंने क्या करा था, तीन चीज़ें बनाई थी। एक बनाई थी आत्मीय सभा, ब्रह्म समाज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, और है आपका तत्वबोधिनी सभा। अगर पूछा जाता है आत्मीय सभा किसने बनाई थी, कब बनी थी, तो चौदह। आपको ऐसे ध्यान रखना, चौदह आत्मा, अट्ठाईस ब्रह्म और थर्टी नाइन तत्वबोधिनी। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ब्रह्म समाज का पूछा जाता है कब बनी थी। अब ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपकी ब्रह्म सभा के, सभा के नाम से 20 अगस्त 1828 में। उसके बाद ये दो भागों में पट गया था, आदि ब्रह्म समाज और नवीन ब्रह्म समाज, या फिर इसको बोलते हैं भारतीय ब्रह्म समाज। तो नवीन ब्रह्म समाज से रिलेटेड क्वेश्चन बनता है कि आचार्य केशव चंद्र सेन नवीन ब्रह्म समाज किसने बनाया था, या फिर भारतीय ब्रह्म समाज किसने बनाया था? ये बनाया था आचार्य केशव चंद्र सेन ने। और आदि ब्रह्म समाज किसने बनाया था? देवेंद्रनाथ टैगोर ने। उसके ये दोनों तो मैंने आपको बता दिया, आत्मीय सभा बनी है और तत्वबोधिनी सभा। अब बादशाह अकबर ने इन्हें राजा की उपाधि दी थी। उनकी पेंशन के संदर्भ में ये गए थे ब्रिस्टल इंग्लैंड, और वहीं पे इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इनकी समाधि कहाँ पे स्थित है? ब्रिस्टल इंग्लैंड में, और मृत्यु हुई थी 27 सितंबर 1833 में। और जो ब्रह्म समाज था या फिर राजा राम मोहन राय थे, ये बाल विवाह, सती प्रथा, मूर्ति पूजा का विरोध करते थे। लेकिन एक क्वेश्चन है कि पाश्चात्य शिक्षा का, यानी कि जो वेस्ट की एजुकेशन थी, इसको ये समर्थन करते थे। तो क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से ये किसका विरोध नहीं करते थे? तो पाश्चात्य शिक्षा का इन्होंने कभी विरोध नहीं करा। फिर है कि नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है स्वामी विवेकानंद को। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में हुआ था विश्व धर्म सम्मेलन, तो उसमें गए थे हिंदू धर्म के प्रतिनिधि बन के स्वामी विवेकानंद, जहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छा हिंदू धर्म का बारे में बोला हुआ था। और इनके जो गुरु थे वो थे रामकृष्ण परमहंस, और उन्हीं के नाम पे इन्होंने रामकृष्ण मिशन बनाया था 1897 में। तो क्वेश्चन बनता है रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने करी थी, तो वो करी थी स्वामी विवेकानंद ने। यहाँ पे देख के रामकृष्ण परमहंस नहीं लिखना है कि रामकृष्ण से रामकृष्ण मिला दो, इसकी स्थापना करी है स्वामी विवेकानंद ने। और रामकृष्ण परमहंस की बीवी का नाम क्या था? शारदा मणि। एक बार ही क्वेश्चन में बना है, बना है ये किसी एग्जाम में कि शारदा मणि निम्न में से किसकी पत्नी थी, तो ये थी रा, रामकृष्ण परमहंस की। फिर है आर्य समाज या फिर दयानंद सरस्वती, बहुत इंपॉर्टेंट है। कब बना था? पिचहत्तर में, 1875 में। तो आपको जब भी बोलना है पिचहत्तर आर्य करके ही बोलना है। पिचहत्तर आर्य बम्बई, कहाँ बना था? बम्बई। तो पिचहत्तर आर्य कहाँ गए? बम्बई में गए। और जो एक नारा दिया था इन्होंने कि वेदों की ओर लौटो लौटो, तो ये किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने। इन्होंने वेदों के पुनरुत्थान पे भी काम किया था। ये देखिए वेदों की पुनः वेदों की ओर लौटो किसने बोला था? आर्य समाज ने या फिर दयानंद सरस्वती ने। इन्होंने एक रचना की थी जो इनकी रचना है सत्यार्थ प्रकाश, ये इनकी रचना है। तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की है? दयानंद सरस्वती ने। इसके अलावा इन्हें बोला जाता है भारत का मार्टिन लूथर, क्योंकि समाज सुधारक था तो और ये भी समाज सुधारक थे। उसके अलावा शुद्धि आंदोलन का समर्थन किसने किया था? तो वो भी किया था दयानंद सरस्वती ने। शुद्धि आंदोलन से तात्पर्य था कि वापसी, धर्म वापसी, ये वापस जो हिंदू बनना चाहता था वो ही था आपका शुद्धि आंदोलन। सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत कंफ्यूजिंग भी है। ये किया था सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग दयानंद सरस्वती ने। और एक नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये दिया था बाल गंगाधर तिलक ने। ये अलग चीज़ है। और स्वराज शब्द का प्रयोग जो किया था वो दयानंद सरस्वती ने किया था। आपको ऑप्शन में बाल गंगाधर तिलक भी मिलेगा, लेकिन उन्होंने नारा दिया था, बाद में दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के हमेशा समर्थन में रहते थे। फिर है प्रार्थना समाज। आपको रखना है प्रार्थना आत्मा से याद, प्रार्थना आत्मा। तो प्रार्थना समाज की खोज की संस्थापक कौन है? आत्माराम पांडुरंग। कहाँ की थी? महाराष्ट्र में 1867 में। और एक और नाम इसमें जुड़ा रहता है महागो महादेव गोविंद रानाडे। कई बारी प्रार्थना समाज के साथ आत्माराम पांडुरंग ना देकर महादेव गोविंद रानाडे दे देता है। ये इससे 1869 में जुड़े थे और ये इसके मुख्य संचालक थे। तो ऐसा अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से कौन प्रार्थना प्रार्थना समाज से संबंधित है, और अगर उसमें आत्माराम ना हो तो आपको महादेव गोविंद रानाडे याद रखना है, या इसे आप याद कर सकते हैं प्रार्थना आत्मा गोविंद। इस तरीके से तीनों को एक साथ जोड़ सकते हैं। फिर है देव समाज।
देव समाज की जो स्थापना की थी वो करी थी शिवनारायण अग्निहोत्री ने 1887 में। तो आप ये देख रहे हो जो 19वीं सदी का टाइम था, यहाँ पे बहुत सारे धर्म सुधार से रिलेटेड, समाज सुधार से रिलेटेड स्थापनाएं हो रही थी, बहुत चीज़ें हो रही थी उस टाइम पे। और कहाँ की थी? ये की थी आपकी लाहौर ने। और देव समाज के जो कार्य हैं उनको लिखा था उन्होंने देवशास्त्र पुस्तक में। अब है सत्यशोधक समाज। तो सत्य कौन बोलता है? ज्योतिबा फुले। तो ज्योति एक मेरी क्लास में लड़की है, वो हमेशा सत्य बोलती है और उसने करी थी तिहत्तर सत्य बोले उसने, सेवेंटी थ्री सत्य बोलती है। और सत, इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है गुलामगिरी, ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है। गुलामगिरी किसने लिखी थी? ज्योतिबा फुले ने। सत्यशोधक समाज जो आधारित था ये पिछड़े वर्ग के उत्थान पे या फिर उस टाइम पे जो ब्राह्मणवाद था उसका ये विरोध करते थे और पिछड़े वर्ग के उत्थान के लिए ये कार्य कर रहा था। राधा स्वामी सत्संग है शिवदयाल सिंह ने। लोकहितवादी किसको कहा जाता है? लोकहितवादी कहा जाता है गोपाल हरि देशमुख, ये थे आपके महाराष्ट्र के। और जो पारसियों के महान सुधारक थे, धर्म सुधारक थे, वो थे बहराम जी एम मालाबारी। विधवा पुनर्विवाह बहुत इंपॉर्टेंट है। विधवा पुनर्विवाह के लिए कौन लड़ा था? ईश्वरचंद विद्यासागर। इन्होंने भी, इन्होंने ये बोला था कि वेदों में भी विधवा पुनर्विवाह को मान्यता दी गई है, तो वर्तमान में क्यों नहीं है? तो इन्होंने छब्बीस, इनके प्रयास से 26 जुलाई 1856 में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट जो था वो आया था, ईश्वरचंद विद्यासागर। अब उस टाइम पे गुलाम या फिर दास जो बनते थे, बिकते थे, तो इसको बंद किसने करा था, गुलामी या दासता को? तो ये था Lord Ellenborough. Lord Ellenborough किसको मारो? गुलाम, गुलामों को मारो, ऐसे याद कर सकते हैं। और ये जो एक्ट बना था ये बना था 1843 का एक्ट 5। फिर नेटिव मैरिज एक्ट, ये जो था ये बाल विवाह से रिलेटेड था कि जो शादी की उम्र होनी चाहिए वो लड़कियों की तो उस टाइम पे 14 वर्ष और लड़कों की 18 वर्ष। और इसमें ये जब कब आया था? 1872 में। और महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? केशव चंद्र सेन ने। ये एक तो ये इंपॉर्टेंट है विधवा विवाह और नेटिव मैरिज एक्ट, इसको ब्रह्म विवाह अधिनियम भी कहा जाता है। ठीक इसी की तरह आया था शारदा अधिनियम, ये भी बाल विवाह से रिलेटेड था। ये आया था आपका 1939 में, इसमें भी उम्र 14 और 18 थी। और ये किसने बनाया था? डॉक्टर हरविलास शारदा, तो उसी के नाम पे ये इसका नाम पड़ गया था शारदा अधिनियम। फिर है थियोसोफिकल सोसाइटी, तो इसकी जो स्थापना हुई थी ये भारत में नहीं हुई थी, ये न्यूयॉर्क में हुई थी 1875 में। और जो इसकी स्थापना की थी वो करी थी और खोज इसकी स्थापना की थी एच पी ब्लावेट्स्की ने।
पहले तो ये न्यूयॉर्क में बना, उसके बाद क्या हुआ कि ये मैडम आई भारत में और 1882 में इन्होंने इसका मद्रास के पास अड्यार नामक स्थान में एक थियोसोफिकल सोसाइटी का एक मुख्यालय खोला, जो कि बाद में इसका अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय भी बन गया, इंटरनेशनल कार्यालय इसका यही बन गया। अब इसमें से दो नाम जुड़ते हैं, एक तो भारत में जुड़ता है वो जुड़ता है एनी बेसेंट का। एनी बेसेंट इसमें बनी थी, इसकी सदस्य बनी थी 1988 में और नाइन सॉरी 1888 में, और 1893 में वो भारत आई और उन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी का बहुत प्रचार किया और वो उसकी मुख्य सदस्य यहाँ पे सक्रिय भूमिका इन्होंने निभाई थी। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी या भारत सेवक मंडल, दोनों में से कोई भी नाम आ सकता है। कई बार हिंदी में भी यही आता है कि servants of Indian India society की स्थापना किसने की थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905। यहीं पे मैं आपको बता दूं कि महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु भी इनको कहा जाता था। इस क्वेश्चन को राजनीतिक गुरु किसको कहा जाता था, गोपाल कृष्ण गोखले को। फिर है कि बहुजन समाज की स्थापना ये करी थी मुकुंदराव पाटिल ने महाराष्ट्र में। ये भी दलितों के उत्थान के लिए बनाया गया था बहुजन समाज। अभी भी बहुजन समाज पार्टी है यूपी में, वो भी दलितों के नाम पे ही चल रही है। फिर है भारत में महिला आंदोलन की प्रेरणा स्रोत कौन थी, तो ये थी रमाबाई रानाडे। इन्होंने सेवा सदन भी बनाया था, किसकी बीबी थी, महादेव गोविंद रानाडे रानाडे की। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि भारत में राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसका कैसे शुरू हुई, कहाँ से शुरू हुई, कैसे इसके जो अधिवेशन होते थे वो सारे इसमें बात करेंगे। बाकी एक लास्ट में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के टोटल अधिवेशन हुए थे उनकी लिस्ट भी मैं आपको अलग से जब लास्ट होगा उसमें दे दूंगी। अब एक व्यक्ति था A O Hume, Allan Octavian Hume. इसने क्या करा, 1884 में एक संघ बनाया, भारतीय राष्ट्रीय संघ। अभी कांग्रेस नहीं बनी है, पहले जो नाम बना था, ये क्वेश्चन बन सकता है कि कांग्रेस का पुराना नाम क्या था, भारतीय राष्ट्रीय संघ। अब उसका प्रथम अधिवेशन हुआ 28 दिसंबर 1885 में। इसीलिए बोलते हैं कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, 1885 में, क्योंकि उसका पहले नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, अभी तक कांग्रेस नहीं बनी है। अब 28 दिसंबर 1885 को पहला अधिवेशन हुआ बम्बई में, और वहाँ पे दादा भाई नौरोजी ने बोला कि इसका नाम चेंज करके कर देते हैं हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आ गई है, आईएनसी आ गई है। तो उसकी स्थापना किसने करी है, ए ओ ह्यूम ने करी है। कब करी है, 18 दिसंबर अठारह सौ पिचासी, एटीन एटी फाइव में। अब जब प्रथम अधिवेशन हो रहा है तो अब नाम चेंज होकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो चुका है।
तो अब यहीं से आपका कांग्रेस का सारा हिस्ट्री शुरू हो जाती है। जो इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था, कितने लोग थे उसमें? 72 लोग। इसका जो महासचिव बनाया गया था ये ह्यूम को ही बनाया गया था। और प्रथम अध्यक्ष आपको ध्यान रखना है कौन बने थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी, या फिर इसे डब्ल्यू सी बनर्जी भी इनका नाम आता है। कई बारी डब्ल्यू सी बनर्जी दिखता है तो आदमी का समझ में नहीं आता कि ये कौन है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, प्रथम अध्यक्ष और अंतिम अध्यक्ष आपको ध्यान रखना है। अंतिम थे इसके कृपलानी, जो जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी उसके टाइम की है कि अंतिम इसके थे कृपलानी। बाकी जब वो चैप्टर आएगा उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। तो प्रथम आपका आ गया। अब उस टाइम पे वायसराय कौन था? तो वायसराय था डफरिन। ये बहुत डफर था। तो फिर इसने फिर इसने कुछ बोला भी था, इसने कांग्रेस के लिए बोला था कि ये सूक्ष्मदर्शी है और अल्पसंख्यक लोगों का एक समूह बना हुआ है, उसके कांग्रेस के लिए इसने ऐसा बोला था। अब प्रथम अध्यक्ष तो हो गए, कई बारी ऐसे लिस्ट आती है कि अध्यक्षों को अरेंज करो, तो द्वितीय अध्यक्ष बने थे वो बने थे दादा भाई नेहरू जी। सबसे बुजुर्ग या grand old man of India की इनको उपाधि दी गई है। और अगर प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष की बात की जाए तो ये बने थे बदरुद्दीन तैयब जी। प्रथम महिला अध्यक्ष, महिला तो बनी थी एनी बेसेंट। अगर प्रथम महिला अध्यक्षा की बात की जाए तो वो थी एनी बेसेंट, लेकिन प्रथम भारतीय अध्यक्षा कौन बनी थी? तो ये बनी थी सरोजनी नायडू। ये क्वेश्चन एसीएफ में आया, बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, मेरा इस वजह से गलत भी हुआ था। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सरोजनी नायडू थी प्रथम भारतीय महिला अध्यक्षा कांग्रेस की। अब किसने बोला था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है? मैंने आपको पहले भी बताया अभी कि स्वराज वर्ड यूज़ किया था दयानंद सरस्वती ने सबसे पहले, और ये नारा दिया था बाल गंगाधर तिलक ने। कहाँ दिया था? लखनऊ अधिवेशन 1916 में। इसकी पूरी जो डिटेल है कि 1916 में क्या हुआ था वो मैं आपको आगे वाले चैप्टर्स में बताऊंगी। तो यहाँ पे एक दो एक चीज़ यहीं पे समझ लीजिए कि एक तो गरम दल और नरम दल दो में कांग्रेस बट गई थी, वो एक हुई थी, और कांग्रेस और मुस्लिम लीग ये भी दो अलग बट गए थे, वहाँ पे इनके बीच भी समझौता हुआ था लखनऊ अधिवेशन 1916, ये आपको ध्यान रखना है। और कुछ जो कांग्रेस के बारे में लोगों ने कुछ बोला था वो यहाँ पे देखे हैं कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था और ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। ये किसने बोला था? सर सैयद अहमद ने बोला था। कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा है जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस को की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना चाहता हूँ। लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड कर्जन 1905 में इन्होंने बंगाल का विभाजन किया था लॉर्ड कर्जन ने।
और गांधी जी ने बोला था कि स्वतंत्रता के बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए। किसने बोला था? ये बोला था महात्मा गांधी ने, लेकिन ये समाप्त नहीं हुई थी। और महात्मा गांधी केवल एक बार अध्यक्ष रहे कांग्रेस के अधिवेशनों के। वो कब थे? 1924 में बेलगाम का जो सम्मेलन हुआ था, अधिवेशन हुआ था, वहाँ पे ये क्वेश्चन ध्यान है कि महात्मा गांधी जी कितनी बार बने? तो मात्र एक बार बने। और कब बने थे? 1924 के बेलगाम के अधिवेशन में। स्वतंत्रता के समय अध्यक्ष कौन थे? तो कृपलानी, जे बी कृपलानी, बताया मैंने आपको ऊपर। और जनगण मन कब गाया गया था? उसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहली बार गाया था और गाया ही सबसे पहले कब गाया गया था? 1911 का जो अधिवेशन हुआ था उसमें जनगण मन पहली बार गाया गया था। अब अगर हम कांग्रेस की बात कर रहे हैं तो कांग्रेस क्या था, 1907 में, 1907 में गरम दल और नरम दल दो भागों में बट गई थी। जो गरम दल वाले थे, जो उग्रपंथी लोग थे, उनको कांग्रेस के नरम दल वालों ने अलग कर दिया था, खुद ही बाहर निकाल लिया था। और जो अधिकतर नरमपंथी लोग थे, नरम दल वाले थे, ये शहरी क्षेत्रों से थे। अब ये विभाजन कब हुआ था? ये सूरत के अधिवेशन में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। और जो बाल गंगाधर, जो गरम दल था वो बाल, पाल और लाल तीन उसके मुख्य थे। बाल, बाल गंगाधर तिलक, पाल बिपिन चंद्र पाल और लाल लाला लाजपत राय, और साथ में थे इसके अरविंदो अरविंद घोष। तो ये चारों इसके इंपॉर्टेंट थे गरम दल। और इसका प्रभाव कब से शुरू हुआ था? 1906 से शुरू हो गया था और 1907 में जाके ये अलग हो गई थी। ये चारों आपको ध्यान रखना है क्योंकि पूछा जाता है कि निम्न में से कौन गरम दल से संबंधित है या फिर नहीं है। अब कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना और विरोध राजनीति का आरोप किसने लगाया था? तो ये लगाया था बाल गंगाधर तिलक ने। इन्होंने कांग्रेस को भीख मांगने वाली संस्था या बेगिंग इंस्टीट्यूट भी कहा था। लाला लाजपत राय के बारे में यहाँ पे है कि शेरे पंजाब भी इन्हें कहा जाता था। जब साइमन कमीशन आया था तो उसमें इन लाठीचार्ज हुआ था जिसमें ये घायल हुए थे और बाद में इनकी मृत्यु भी हो गई थी। नरम दल जो थे वो मध्यम मार्गी थे। अरविंद घोष थे, स्वदेशी के समर्थक थे। और जब बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में कर्जन के टाइम में, तब इन्होंने स्वदेशी आंदोलन चलाया था 1905 से 1908 तक। अब जो सर वैलेंटाइन सिरोल था कोई, उसने क्या करा था, उसने बोला था लोकमान्य तिलक को कि भारतीय अशांति का जनक है, क्योंकि ये गरम थोड़ा उग्र प्रवृत्ति के थे, उग्रवाद को ज़्यादा इनकी जो विचारधारा थी वो गरम दल वाली थी। तो इन्होंने बोला था भारतीय अशांति का जनक कौन है, लोकमान्य तिलक। क्वेश्चन बहुत बार बना है कि निम्न में से भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है। केसरी जो पत्रिका है उसका संपादन भी लोकमान्य तिलक ने किया था। और 1908 में इन्हें राजद्रोह की सजा राजद्रोह के केस में छः वर्ष की सजा भी मिली थी। और महाराष्ट्र में गणपति उत्सव और शिवाजी उत्सव, इनका इन्होंने श्री गणेश किया था और इसको राजनीतिक रूप देने का भी इन्होंने कार्य किया था। अब है कि भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, भारत को आज़ाद करने के लिए कौन-कौन सी क्रांतिकारी गतिविधियां हुई थी वो सारी यहाँ पे हम देखेंगे। सबसे पहले है अभिनव भारत, इसकी इसकी जो है स्थापना है वो किसने करी थी? तो बी डी सावरकर जी थे, इन्होंने बनाया था 1899 में मित्र मेला और 1904 में उसका नाम चेंज करके हो गया था अभिनव भारत। ये अंग्रेजी विरोधी संगठन था और इसकी एक गुप्त सभा हुई थी और उसमें उसका नाम चेंज करके कर दिया गया अभिनव भारत। तो अगर पूछा जाए किसने बनाया था, वीरचंद्र वी डी सावरकर ने, विनायक दामोदर सावरकर 1904 में बना था अभिनव भारत, तो 1904 में बना था। और मित्र मेला कब बना था? 1899 में। फिर है युगांतर पार्टी। ये सारी जो एक सभा बनती थी, समितियां बनती थी जो कि अंग्रेज विरोधी होती थी, वहाँ इनकी लिस्ट है। युगांतर पार्टी, इसका नेतृत्व किया था जतीन्द्र नाथ मुखर्जी ने, इनको बोला जाता था बाघा जतीन। अनुशीलन समिति, इसकी जो स्थापना करी थी वो प्रथम मित्रा या पी मित्रा बोला जाता है और पुलिन दास, ये चारों नाम आपको ध्यान रखने हैं। पी मित्रा या पुलिन दास, बरिंद्र कुमार घोष या भूपेंद्र नाथ। जो स्थापना की थी वो तो ऊपर इन दोनों ने करी थी और पुनर्गठन जो किया था वो इन दोनों ने किया था। तो अनुशीलन समिति से आपको चारों इनके नाम ध्यान रखने हैं। जो बाल गंगाधर तिलक है उनको लोकमान्य की उपाधि कब दी गई थी? तो क्रांतिकारी आंदोलन के समय ही उन्हें लोकमान्य की उपाधि मिली थी। बर्रा डकैती डकैती ये कहाँ हुई थी? पूर्वी बंगाल में पुलिन बिहारी दास ने की थी 1908 में। अब है मुजफ्फरनगर बम कांड, तो इसमें क्या था कि इनको मारना था किंग्स फोर्ट को। अब बम फेंका गया खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने, लेकिन उसमें क्या हुआ, ये तो बच गया और मिस्टर कैनेडी की पत्नी और उसकी पुत्री मानी गई, मारी गई। और ये मिस्टर कैनेडी जो था ये भारत के समर्थन में रहता था और दुर्भा दुर्भाग्यवश इसकी पत्नी और पुत्री मारी गई और किंग्सफोर्ड बच गया। अब बचने के लिए क्या किया, खुदीराम बोस ने तो खुदीराम बोस को तो फांसी हो गई थी, ये पकड़ लिए गए थे और प्रफुल्ल चाकी जो था उसने आत्महत्या कर ली थी। अब है H R A Hindustan Republic Association, इसकी स्थापना हुई थी कानपुर में 1924 में। जो संस्थापक थे सती सचिंद्र सान्याल, ये इसके अध्यक्ष थे। चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, कोई भी नाम इसमें से आ सकता है, लेकिन ये सचिंद्र आपको ध्यान रखना है। फिर है काकोरी षड्यंत्र, तो 9 अगस्त 1925 को आ, एक पैसेंजर ट्रेन जा रही थी और down Lucknow Saharanpur Saharanpur Lucknow passenger train. तो काकोरी नामक स्थान में क्या करा था इन्होंने, डकैती की थी और सरकारी खजाना लूटा था। तो इसमें से 29 जो क्रांतिकारी थे वो गिरफ्तार हो गए थे, जिनमें से रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, रोशन लाल, राजेंद्र लोहड़ी, इनको फांसी हो गई थी। और उस टाइम पे चंद्रशेखर आज़ाद बच गए थे और फरार हो गए थे। लेकिन उन्होंने बाद में अल्फ्रेड पार्क में इन्होंने पुलिस के साथ मुठभेड़ हो रही थी तो खुद को खुद शूट कर लिया था 27 फरवरी 1931 को। फिर पहले तो बना था एच आर ए, फिर बना था H S R A, Hindustan Socialist Republic Association. Basically Chandrashekhar Azad ने एच आर ए का नाम ही चेंज करके एच एस आर ए कर दिया था। और कहाँ बना था ये? दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में 8 अगस्त 1928 को। और जो पहली जो इसने करी थी एच एस आर ए ने जो क्रांतिकारी गतिविधि करी थी वो करी थी सैंडर्स की हत्या। साइमन कमीशन के टाइम पे जो आया था और जिसने लाला लाजपत राय को लाठियां बरसाई थी जिसपे, तो उसकी इन्होंने हत्या करी थी। पहली जो इनकी गतिविधि थी वो थी ये। अब क्वेश्चन बनता है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था भगत सिंह ने। और इनकलाब जिंदाबाद किसकी, इनकलाब किसकी रचना है? तो ये है कवि इकबाल की। फिर है केंद्रीय असेंबली में बम। तो केंद्रीय असेंबली में जो बम फे-, फेंका गया था भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा, ये केवल अ, सरकार जो चल रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसको डराने के पर्पज से फेंका गया था और 8 अप्रैल 1929 में फेंका गया था। उस टाइम पे क्या हुआ था कि 16 क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया था और उनके ऊपर जो मुकदमा चला था वो बोला गया था लाहौर षड्यंत्र के नाम से उन पे मुकदमा चला था। तो ये क्वेश्चन बनता है कि भगत सिंह को किस के तहत फांसी हुई थी? तो लाहौर षड्यंत्र। और भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव 16 क्रांतिकारी थे, इनमें से इन तीनों को 23 मार्च 1931 को फांसी दे, दे दी गई थी। अब प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम जिसको फांसी हुई थी वो थे अशफाक उल्ला खां, काकोरी कांड के टाइम पे। चटगांव शस्त्रागार धावा किसने किया था? सूर्य सेन ने। इन्होंने रिवॉल्ट ग्रुप भी बनाया था और इन्हें मास्टर दा, मास्टर दा भी कहा जाता है। और इन्होंने बनाया था I R A, Indian Republican Army. और 12 फरवरी 1934 को इनको भी फांसी हो गई थी। लाहौर षड्यंत्र में ही जतिन दास थे, जब इनको गिरफ्तार किया गया था तो इन्होंने सिक्सटी फोर डेज़ की भूख हड़ताल करी थी और उन्नीस सौ उनतीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो भूख हड़ताल का अगर क्वेश्चन बनता है तो वो है जतिन दास। अब निष्क्रिय विरोध का समर्थन किसने किया था? ये किया था अरविंद घोष ने। और अपनी एक पुस्तक थी इनकी वंदे मातरम, इसमें इन्होंने निष्क्रिय विरोध का वर्णन किया था।
अब कुछ गतिविधियां तो भारत में हो रही थी क्रांतिकारी, कुछ भारत से बाहर भी हो रही थी, तो वो कौन-कौन सी है उनको देखते हैं हम। इंडियन होम रूल सोसाइटी, तो ये या फिर इंडिया हाउस, ये लंदन में बनी थी और किसने बनाई थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905 में। गदर पार्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना किसने करी थी? लाला हरदयाल ने। अब 1913 में मेन क्वेश्चन, जो मेन स्थापना की है वो तो लाला हरदयाल सिंह हरदयाल ने करी है, क्वेश्चन यही बनेगा। और उसके साथ है सोहन सिंह भाकना, इन्होंने एक बनाया था Hindustan association of the Pacific coast और ये छपा था गदर नामक अखबार में, तो इसी का नाम इसलिए इन्होंने क्या बोल दिया गया, गदर पार्टी। और किस टाइम पे चल रही थी ये एक्टिविटी? ये चल रही थी जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था 1914, उसके बाद की सारी हैं। और कहाँ बनी थी गदर पार्टी? संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में। फिर है कि ब्रिटेन विदेश में गणतांत गणतंत्रात्मक सरकार किसने बनाई थी? 1915 में ये बनी थी काबुल अफगानिस्तान में, और महेंद्र प्रताप और बरकतुल्ला ने बनाई थी। और महेंद्र प्रताप ने खुद को राष्ट्रपति घोषित किया था और बरकतुल्ला को प्रधानमंत्री। तो ये अलग क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो गया आपका। अब भारतीय भारतीय क्रांति की माँ किसको कहा जाता है? भीकाजी रुस्तम कामा को भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है। और जिनेवा में इन्होंने सबसे पहले तिरंगा फहराया था और वंदे मातरम पत्रिका लिखी थी इन्होंने। अब एक क्वेश्चन है कि कामाटू गारू क्या है? सिंपल बस ऐसा क्वेश्चन बना है कि कामाटू गारू, कामागाटू मारू क्या है? कामागाटू मारू, तो ये था एक जहाज या जलपोत बोल सकते हैं जो कि निकला था कनाडा की यात्रा पर, और गुरुदीप सिंह ने इसको फिर हाईजैक करके भारत के तट पे लाए थे, जहाँ पे ये पकड़े भी गए थे और बहुत से क्रांतिकारी ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा मारे भी गए गए मारे भी गए थे। कलकत्ता जल जो पोरबंदर, कलकत्ता जो वो बंदरगाह पे। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि ये क्या था, एक कनाडा की यात्रा पे निकला एक जलपोत था। आ, तो आज की क्लास के लिए बस इतना ही है। अब अगली क्लास में हम टाइमलाइन पढ़ेंगे पूरी मॉडर्न हिस्ट्री की, क्या क्या सारी गतिविधियां हुई 1905 से और 1947 के बीच जब भारत आज़ाद हुआ उस, उसको हम देखेंगे। तो अब हम मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam.